महा विनाश का काउंटडाउन शुरू इस तारीख को हो जाएगा मानव सभ्यता का अंत एक तरफ तो पूरी दुनिया में कोरोना वाइरस का कह है बर्पा हुआ है पूरी दुनिया में खोफ है दूसरी तरफ अंत्रिक्ष से भी एक ऐसी तबाही आ रही है जिससे मानव सभ्यता का पूरी तरह से अंत हो सकता है पूरी दुनिया पर ये खत्रा मंडराने लगा है बड़े बड़े विज्यानिकों की नीद उड़ी हुई है और ये तारीख है 39 अंत्रिक्ष एक ऐस्ट्रोएड यानी चुद्र घ्रह धर्ती से टकरा सकता है इस अस्ट्रोएड की रफ्तार 31,000 किलोमीटर प्रती घंटा बताई जा रही है विज्यानिकों की मताविक ये अस्ट्रोएड हिमाल ले जितना बड़ा बताय जा रहा है नासा ने इस अस्ट्रोएड के धर्ती के बेहत करीब से गुजरने की पुष्टी की है विज्यानिकों को आशंका है कि अगर ये अस्ट्रोएड धर्ती से टकराया तो महा विनाश होगा हो सकता है कि दुनिया से पूरी मानव सभ्यता का ही अंत हो जाए तो क्या वाकि ये खबर दुनिया के लिए इस वक्त सबसे बड़ी चिंता बन गई है क्या वाकि दुनिया बचाने के लिए हमारे पास सिर्फ एक महीने का ही वक्त बचा है तो चली आपको बताते हैं इस खबर की पूरी सच्चाई अर्बो साल पहले महा विनाश हुआ था धर्ती से तबाही मचाने वाला एस्ट्रोएड टकराया था एस्ट्रोएड के टकराने से डाइनसोर यूप का अंत हुआ था और 2020 में ऐसा ही डर ऐसा ही खोग एक बार फिर से पूरी दुनिया पर मंडराने लगा है बड़े बड़े विग्यानिकों की नीदुडी है सूपर पावर अमेरिका तक घबराया हुआ है क्योंकि नासा ने भी पुष्टी की है कि आसा ही एक विशाल एस्ट्रोएड एक बार फिर से धर्ती के बेहद करीब से गुजरने वाला है दुनिया बदल देने वाली ये तारी उनत्ती सप्रेल हो सकती है नासा की माने तो फिलहाल चिंता की बात नहीं है लेकिन कई विज्ञानिक इसके बाद भी आशंग का जता रहे है कि अगर इसकी टाइमिं में कुछ सेकेंड का भी अंतर हुआ तो एस्ट्रोएड धर्ती से सकता है और तब बहुत मुम्किन है कि इसके बाद डाइनोसोर की तरह पूरी मानव सभ्यता का अंत हो जाए सबसे पहले आपको इस एस्ट्रोएड का नाम बताते हैं इसे फाइब टू से उन्टान में आई यार्टू नाम दिया गया है इसकी रफ्तार 19,000 मील प्रतिगंट गयानिकों को अंदाजा है कि इस्ट्रोएड मांट एबरेस जितना विशाल हो सकता है और धर्ती पर टकराया तो तबाही मच सकती है 6.6 करोड साल पहले जिस एस्ट्रोएड के धर्ती पर टकराने से डाइनोसोर खत्म होगे थी उसकी रफ्तार 40,000 मील प्रतिगंटा थी उस इसी से आप अंदाजा लगाईए कि दुनिया पर अंतरिक्ष्य आ रहा ये खत्रा कितना बड़ा है और क्यों विज्ञाने इसको लेका ज़्यादा चिंतित हैं इधर कोरोणा वाइरस भी पूरी दुनिया में अपने पैर पसा रहा है और दूसरी तरफ इस महाविनाश के क दुनिया खौफ में है इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए साथ या आपके अपने चैनल हैडलाइन सिंडिया को सब्सक्राइब कीजिए